तो देखिए ग्वार फली की सब्जी बनाना कितना आसान है। Hey guys, welcome back to my channel Panditain Ki Rasoi. I hope आप लोगों को मेरे बनाए हुए RECIPE वीडियोस काफी पसंद आ रहे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आज मैं आपके लिए नई सब्जी की RECIPE लेकर आई हूँ जिसे कहते हैं ग्वार फली की सब्जी। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए मैं आपको बताती हूँ कि ग्वार फली की सब्जी बनाने के लिए हमें किन किन चीजों की जरूरत पड़ेगी। सबसे पहले हमने यहाँ पर ली है ग्वार फली। यहाँ पर हम दो लोगों के लिए ये सब्जी बना रहे हैं। उसके बाद सबसे पहले जरूरत पड़ेगी टमाटर। यहाँ पे हमने दो टमाटर को पीस कर उसकी प्यूरी बना ली है। अदरक और लहसुन का पेस्ट, हरी मिर्च, पिसा हुआ धनिया, जीरा, काला नमक, सफेद नमक, गरम मसाला, कटा हुआ हरा धनिया। सबसे पहले हमें ग्वार फली को काटना है। तो आपको ग्वार फली को इस तरीके से काटना है। जो ग्वार फली है इसमें साइड पे रेशा होता है, इसलिए हमें इसको इस तरीके से काटना है। आप ये देखिए, इसको इस तरीके से निकाल देना है। जो मेरे चैनल पर छोटी बहनें हैं जो अभी सीख रही हैं उनके लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो वो इस तरीके से ग्वार फली को काटिएगा। तो यहाँ पर हमने ग्वार फली को काट लिया है। अब हम करेंगे फ्राई। तो फ्राई करने के लिए हमने यहाँ पर कढ़ाई को गैस पर मीडियम फ्लेम पर रख दिया है। सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल। ऑयल को हमें कढ़ाई में चारों तरफ फैला कर डालना है, जिससे कि हमारी ग्वार फली जो है वो चिपकेंगी नहीं। अब हम ऐड करेंगे सबसे पहले ग्वार फली, चलाएंगे। इसको हमें दो मिनट तक फ्राई करना है। ग्वार फली को इस तरीके से फ्राई करने से हमारी जो RECIPE है उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। ग्वार फली को इस तरीके से फ्राई करने से इसका कलर बिल्कुल नेचुरल रहेगा और इसे हमें ज्यादा फ्राई नहीं करना है, ना इसको कुरकुरी करना है और ना नरम रखना है, हमें इसे मीडियम फ्राई करना है। तो यहाँ पर हमारी ग्वार फली अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसका कलर देखिए आप, बिल्कुल नेचुरल है, जो हमारी RECIPE का मेन सीक्रेट था। यहाँ पर हमने ग्वार फली को प्लेट में निकाल लिया है। अब हम ग्रेवी तैयार करेंगे। ग्रेवी तैयार करने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई को मीडियम फ्लेम पर गैस पर रखा है। अब हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल, और ऑयल बिल्कुल वैसे ही डालना है जैसा हमने स्टार्टिंग में डाला था। अब हम इसमें ऐड करेंगे सबसे पहले जीरा, इसके बाद हम ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, हरी मिर्च। अदरक और लहसुन के पेस्ट को हमें अच्छे से फ्राई करना है। हमें बिल्कुल भी कच्चा नहीं रखना है, वरना हमारी सब्जी का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो यहाँ पर हमारे लहसुन और अदरक का पेस्ट अच्छे से पक चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर का पेस्ट।
इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है। तो यहाँ पर टमाटर का पेस्ट अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक स्वाद अनुसार, थोड़ा सा काला नमक जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, पिसा हरा धनिया, गरम मसाला। अब हम इसे मिक्स करेंगे। अब हम इसे चलाएंगे और अच्छे से पकाएंगे। तो यहाँ पर ग्रेवी अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे गवार फल्ली। गवार फल्ली को हमें धीरे धीरे मिक्स करना है। तो यहाँ पे हमारा मसाला अच्छे से गवार फल्ली में मिक्स हो चुका है। अब हम इसे एक से डेढ़ मिनट के लिए ढक्कन से ढक कर रखेंगे। तो यहाँ पर डेढ़ मिनट हो चुके हैं। अब हम चेक करते हैं अपनी गवार फल्ली। गवार फल्ली यहाँ पर पक चुकी है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आया है। अब हम गैस को कर देते हैं ऑफ और अपनी गवार फल्ली को करेंगे सर्व। तो यहाँ पर हमने गवार फल्ली को सर्व कर लिया है। देखिए कितनी बढ़िया लग रही है। अब हम करेंगे इसे गार्निश। गार्निश करने के लिए हमने यहाँ पे हरा कटा हुआ धनिया लिया है। किसी भी RECIPE की सबसे इम्पोर्टेंट बात होती है उसका कलर। और देखिए हमारी गवार फल्ली का कलर कितना बढ़िया आया है, जो कि खाने में भी बहुत ही टेस्टी होती है। और आप कितनी आसानी से झटपट गवार फली की सब्जी तैयार कर सकते हैं। तो देखिए गवार फली की सब्जी बनाना कितना आसान है। आप अपने घर पर बहुत ही कम समय में गवार फली की सब्जी बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर आपको मेरा आज का ये RECIPE वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगले RECIPE वीडियो के साथ मैं बहुत ही जल्द आऊंगी। तब तक के लिए नमस्कार।